हाय, इससे पहले सिर्फ बाहुबली टू में ऐसा हुआ था कि आप जब सेकंड पार्ट का Trailer देखते हो और एकदम एक्साइटमेंट लेवल हाई हो जाती है। Ps2 के अंदर भी कुछ ऐसा ही है। Ponniyin Selvan का जब आप पार्ट टू यानी कि भाग दो Hindi वाला वर्जन का जो बोला जा रहा है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। अ, किस तरीके से चोला एम्पायर ग्रो किया था, फिर उसके अंदर किस तरीके की एडवांसमेंट थी, किस तरीके के कॉन्फ्लिक्ट्स थे, किस तरीके से Vikram और जय राम रवि का जो रोल यहाँ पर दिखाया गया है, आदित्य करिकालन जो कि Vikram थे और साथ ही साथ में अरुण मौली जो जयराम रवि है। अब ये Ponniyin Selvan बेसिकली जयराम रवि के बनने की कहानी है, कैसे अरुण मौली Ponniyin Selvan बन जाता है। तो पार्ट वन में हमने देखा कि किस तरीके से जो कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, साथ ही साथ में पॉलिटिकल अफेयर्स हैं, जैसे जैसे चोला एम्पायर को गिराने की कोशिश करी जा रही है, वो लोग कौन कौन है जो ये कर रहे हैं, ये सब आपको देखने को मिलता है। सेकेंड पार्ट में और ज़्यादा ग्रैंडर स्केल के अंदर, जिसके अंदर आप बहुत सारे फाइट्स वगैरह देखने वाले हो, जो फर्स्ट वाले में थोड़ा कम दिखाया था, और ज़्यादा रिलेशनशिप डायनामिक्स देखने वाले हैं। स्पेसिफिकली जो आदित्य करिकालन का जो रोल होगा, specifically the relationship with Mandakini and Nandini के साथ उसका क्या रिलेशनशिप है, यानी ऐश्वर्या राय के जो दो रोल हैं, एक थोड़ा एजेड वाला जो रोल है और एक यंगर वाला जो रोल है, और दोनों ही उसके खून के प्यासे हो रहे हैं, तो खून के प्यासे वो क्यों हो रहे हैं ये दिखाया जाएगा। और वो जो ओल्डर वाली जो ऐश्वर्या राय है वो क्यों बार बार आके पानी से निकल के बचा लेती है उसके यंगर ब्रदर को, तो वो कैसे कैसे राजा राजा बनता है, जयराम रवि किस तरीके से अरुण मौली को बचाते हैं, वो राइज हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ये टू के एंड तक हमारे ख्याल से दिखाया जाएगा। अगर आप इतिहास पढ़ोगे चोलास का, तो जो राजा राजा है बेसिकली जयराम रवि का जो कैरेक्टर है अरुण मौली का, वही सबसे बड़ा राजा बनता है। और जो मैंने यहाँ पर Trailer देखा, उसका स्केल, उसकी प्रोडक्शन क्वालिटी, उसका कॉस्ट्यूम, मैं यहाँ तक बोलूँगा कि नरेटिव स्टाइल आपको काफ़ी कुछ देखने पे इसको मजबूर कर देता है। ये एक ऐसी कहानी है जो बताता है आपको कि अपने को गेम ऑफ थ्रोन्स जैसे जो सीरीज़ हम देखते हैं बाहर, जहाँ पर कई जो किंगडम्स हैं आपस में लड़ रहे हैं, उसको देखने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर यहाँ पर आपके पास बहुत बढ़िया डायरेक्टर्स हों, स्टोरी टेलर्स हों, तो you don't have to look outside, यहीं पर ही आपको देखने को मिल जाएगा। और जो तमिल कल्चर है वो वैसे भी काफ़ी ज़्यादा रिच है इंडिया के अंदर। ड्रविडियंस बोलते हैं अपने आप को, ट्रू इंडियंस बोलते हैं, क्यों बोलते हैं उसके बारे में थोड़ा खुद रिसर्च कर लेना। तो काफ़ी मेरे को इंटेंस लगा, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा, ऐसा स्टोरी लगी जो हमें पता होनी चाहिए, बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी है। और पार्ट वन जहाँ से एंड हुआ था, पार्ट टू ऐसा लग रहा है Trailer में कि वहीं से कंटिन्यू हुआ। काफ़ी चीज़ें सस्पेंसफुल होंगी जो बाहर आएंगी, बहुत से लोगों ने नहीं देखा होगा या पढ़ा होगा चोला एम्पायर के बारे में, तो उनको ज़रा थोड़ा सा और अच्छे तरीके से मज़ा आएगा। मैं तो बल्कि बोलूँगा कि आप कुछ भी इसके बारे में ना पढ़ो, मूवी देखो और उसके बाद थोड़ा सा रिसर्च करना कि कितनी इसके अंदर गहराई है या कितनी चीज़ों को कंसील किया गया, कितना रिवील किया गया, क्या मॉड्यूलेशन हुए हैं, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। But trailer is kick ass.
जब ये एंड ऑफ अप्रैल के अंदर आएगी तो ट्वेंटी ट्वेंटी अप्रैल है शायद, if I remember correctly, तो काफ़ी अच्छे तरीके से फर्स्ट डे फर्स्ट शो वाला मामला आपका बन सकता है फैमिली के साथ, वो भी it's a clean movie and you can watch it with your kids as well. So अभी इसको थम्स अप दे देते हैं, जब ये मूवी आएगी तो उसके बाद अपना Reaction शेयर कर दूंगा। मैंने जब पार्ट वन देखा तो मैंने आपको बताया था कि one of the better directed and edited kind of a movie. I really loved it. जिस तरीके से इसको दिखाया गया था, एक एक कैरेक्टर के ऊपर बिल्डअप किया गया था। Karthi का कैरेक्टर भी मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है, तो वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। और यहाँ पर लग रहा है कि Karthi का कैरेक्टर और ज़्यादा डीपर तरीके से आपको दिखाया जाएगा। बाकी जल्दी मिलते हैं और रिव्यूज़ के साथ। Stay connected, bye bye.